चलिए आज बनाते हैं बेसन की बर्फी नए तरीके से। एकदम नया तरीका है और बहुत आसान तरीका है और खाने में भी एकदम माउथ मेल्टिंग बनती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने 1 कप के जितना देसी घी ले लिया है, जिसको मैंने पैन में डाल दिया है और थोड़ा मैंने बचा दिया है। और जब घी गर्म हो जाता है तो उसमें डाल देते हैं अपन बेसन 250 ग्राम के जितना। और अब हमें इसे मीडियम फ्लेम पे चलाते रहना है। 2-3 मिनट चलाने के बाद अब हम इसमें डाल देते हैं मिल्क पाउडर 3 चम्मच के जितना, और फिर इसे हमें बहुत बढ़िया तरीके से मिक्स कर देना है। और इस तरीके से आप बर्फी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनती है। तो अब ये जो घी मैंने बचाया था वो मैं इसको थोड़ा थोड़ा करके डालती जाऊंगी। और ये मैंने दोबारा से इसको सेक लिया है और फ्लेम आपको मीडियम ही रखनी है और कंटिन्यू आपको उसको चलाते रहना है, अदरवाइज बेसन जल जाता है। अब ये जो घी बचा था वो भी मैंने इसमें डाल लिया है। तो मैंने इसे 2-3 बार करके डाला था। और अब ये मैंने इसमें इलायची पाउडर डाल दिया है 1 चम्मच। और अब हम इसे वापस से मिक्स कर देते हैं। ये बहुत ही आसान तरीका है बर्फी बनाने का। तो अब ये देखिए इस तरीके से मैंने इसे भून लिया है। इसमें से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। अब करना क्या है हमें, इसमें हम डाल देते हैं शुगर पाउडर 1 कप के जितना। कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, जितना आपको मीठा पसंद है उस हिसाब से। मैंने इसमें 1 कप के जितना डाला है और इसको मैंने आधा डाला है, पहले मिक्स किया है और थोड़ा जो बच गया था वो भी हम इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब जो शुगर है अपना पानी छोड़ेगी तो थोड़ा थोड़ा करके, तो ये हमारा जो मिक्सचर है एकदम से बढ़िया सा बन जाएगा। और अब हमें इसे मीडियम फ्लेम पे ही सेकते रहना है। और अब आप इसमें जो भी ड्राई फ्रूट्स हैं वो डाल सकते हैं। मैंने इसमें डाले हैं मेलन सीड्स डाले हैं और बादाम डाले हैं। आप चाहें तो कोई से भी ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। और वापस से हमें इसको भूनते रहना है। इसका जो हम बेसन की बर्फी बनाते हैं उसे हमें भूनना बहुत ही ज़रूरी होता है। अब अच्छे से भूनने के बाद थोड़ा सा कलर जब हमारा गोल्डन हो जाता है तब हम इसमें डाल देते हैं दूध और फिर इसे बहुत अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेते हैं। तो बस फटाफट से ये हमारी बर्फी तैयार हो जाती है। आपने देखा ना कितना आसान है इसे बनाना। और इसे मैंने चलाना शुरू कर दिया है। अब ये हमारा मिक्सचर एकदम तैयार है। तो मैंने इसे बटर पेपर पे थाली में निकाल लिया है।
और अब हम इसे प्रेस करके जमा लेते हैं। आपको जितनी पतली कितनी मोटी चाहिए वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। और फिर इस तरीके से फैलाने के बाद ऊपर से हम थोड़े से गार्निश के लिए ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। मैंने थोड़े से मेलन सीड डाले हैं और कुछ बादाम डाले हैं। तो ये इस तरीके से हमें दबा देना है और फिर ठंडा करके हमें फ्रिज में रख देना है। उसके बाद हम इसको पीसेस में कट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है बर्फ़ी, बिल्कुल आप माउथ में डालेंगे तो आपको पता चलेगा माउथ में जाते ही घुल जाती है। और ये बहुत ही सॉफ्ट टेस्टी बहुत ही फटाफट से बनने वाली बर्फी है। तो आप भी इसे ट्राई कीजिए। मैं ऐसी रेसिपीज लाती रहती हूँ। तो मिलते हैं अगली ऐसी ही रेसिपीज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।